चले भाई, सोमवार की सुबह एक नए हफ्ते की शुरुआत, लेकिन हम एक नए सरदर्द के साथ लौटते हुए। भाई लास्ट हफ्ता back to back second straight week था जब भारतीय बाजार दबावों में आए। पहले आठ हफ्ते बैक टू बैक गेंस थे, उसके बाद लास्ट टू लास्ट वीक आधा परसेंट गिरे और last week Nifty week on week डेढ़ परसेंट कमजोरी के साथ कामकाज करता हुआ नजर आया और खासी वॉलेटिलिटी थी। इश्यूज थे यूएस के मंदी में रिसेशन में जाने के डर, वो बैंक ऑफ जापान के दरें बढ़ने के बाद वो येन कैरी ट्रेड की अनवाइंडिंग और जियोपॉलिटिकल कंसर्न्स, खास तौर पे मिडिल ईस्ट रिलेटेड। ये तो जस के तस सरदर्द बने हुए हैं, इसमें कोई ज्यादा बदलाव हुआ नहीं है। हाँ, एक सरदर्द और ऐड हो गया है, वो इस वीकेंड में वो यूएस इन्वेस्टमेंट रिसर्च फर्म और जाने माने कह लीजिए शॉर्ट सेलर्स हिंडनबर्ग की फ्रेश विसल ब्लोअर डॉक्यूमेंट जो उन्होंने रिवील करे, वो उस पर आऊंगा, डिटेल पे आगे बातचीत करने की जरूरत है, लेकिन उससे पहले बता देता हूं फ्राइडे का सेशन स्क्रीन्स पे। अच्छे ग्लोबल संकेत थे, गैप के साथ खुले थे, लार्जली दिन भर वो गैप इंटैक्ट रहा। फाइनली निफ्टी एक परसेंट के बढ़िया गेंस के साथ सेशन की समाप्ति करता हुआ नजर आया। ये फ्राइडे का सेशन था जिसने पूरे हफ्ते की थोड़ी बहुत तस्वीर सुधार दी थी, अदरवाइज हफ्ता दिक्कत में था। पर गौर से देखेंगे तो लार्जली डायरेक्शनलेस ये मार्केट्स आपको नजर आएगा। दायरे में पिछले हफ्ते के लेवल स्क्रीन्स पर आएंगे हाइज और लोज। चौबीस चार सौ के ऊपर जाने में स्ट्रगल कर रहा है, तेईस नौ सौ के आसपास नीचे की शायद लक्ष्मण रेखा आपको नजर आएगी। और जिस बैंड में है, जिसे कह लीजिए एक कॉरिडोर है अनसर्टेनिटी का, जिसके बीच भारतीय बाजार इस समय। हाँ, ये जरूर है, पहले दबाव था, अब दबाव से साइडवेज ज्यादा ये मार्केट्स आपको नजर आएंगे, थम गए हैं। कुछ इंपॉर्टेंट अलर्ट्स इस हफ्ते के लिए। थर्सडे को इंडिपेंडेंस डे के चलते मार्केट हॉलिडे है, हाँ तो याद रखिएगा निफ्टी बैंक के साथ साथ निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी परसों लगी हुई है। और ये लास्ट लेग आ गया रिजल्ट सीजन का, आखिरी हफ्ता है। अब इसके बाद एक्सेप्शंस होंगे तो होंगे, अदरवाइज सारा रिजल्ट सीजन इस हफ्ते लग जाएगा। हमारे पास पूरे इंडिया का परफॉर्मेंस सामने आ जाएगा। खैर ठीक है, गिफ्ट निफ्टी कह रहा है हल्की सुस्ती के साथ, कमजोरी भी नहीं, सुस्ती कह लीजिए, चालीस पैंतालीस पॉइंट के हल्के दबाव के साथ हम लोग सेशन की शुरुआत करेंगे। आता हूं ग्लोबो के सब दिखाऊंगा। नीरज जी बगल में बैठे हैं, ग्लोबल मूड मॉल टोन सेट कर देंगे आपके लिए इस वीकेंड के डेवलपमेंट्स रिलेटेड। वीरू बताएंगे कैसे फ्रेश अप्रोच रखा जाए इस हफ्ते का निफ्टी निफ्टी बैंक का, और हर्ष तो बताएंगे सारे इंपॉर्टेंट स्टॉक्स न्यूज। साथ साथ यतिन जुड़ेंगे, यतिन जुड़ चुके हैं शायद।
हिंडनबर्ग मामले के जो पूरे अपडेट्स हैं, बहुत कुछ हुआ है इस वीकेंड में। पहले भाइयों ने ट्वीट करा था कुछ बड़ा आ रहा है, इंडिया तैयार हो जाओ, अटकलें लग गई थी, सारे बिजनेस ग्रुप लदा लदा दिए थे ग्रुप चैट्स ने, कुछ नहीं बचा था। खैर वो अपडेट्स आए, उसके बाद रिबटल्स आए हैं और रात तक अपडेट्स आते ही चले जा रहे हैं क्योंकि बहुत लोग इन मड फेस्ट में जुड़ते चले जा रहे हैं। लीडर ऑफ अपोजिशन के भी वीडियोस रिलीज हुआ है, सब हुआ है। पर्सपेक्टिव में रख लेते हैं दरअसल हिंडनबर्ग का मामला है क्या, fresh allegation, whistle blower allegations हैं क्या, क्या डॉक्यूमेंट्स उन्होंने सामने रखे हैं, और ज्यादा इंपॉर्टेंट मैडम बुच और उनके हस्बैंड का रिबटल क्या है। यतिन, गुड मॉर्निंग, क्या अपडेट्स हैं हमारे पास, जरा मामला समझाइए क्विकली।
जी गुड मॉर्निंग आशीष। देखिए मामले की बात करें तो हिंडनबर्ग ने एक सनसनीखेज खुलासा करने की कोशिश की फिर एक बार, जिसको पूरी तरीके से नकार दिया है माधबीपुरी बुच, धवल बुच और सेबी ने। ये मामला बैकग्राउंड ऐसा है कि अदानी ग्रुप की जो जांच कर रही है सेबी, हिंडनबर्ग के हिसाब से वहां कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है माधबीपुरी बुच और उनकी फैमिली का, क्योंकि हिंडनबर्ग के मुताबिक और उनके एलिगेशंस के मुताबिक जो व्हीकल्स विनोद अदानी ने पैसे साइफन ऑफ करने के लिए यूज किए थे अदानी ग्रुप से, वही व्हीकल्स में धवल बुच और माधवी बुच ने अपने पर्सनल पैसे जो है वो इन्वेस्ट किए थे, जो ऑब्वियसली धवल बुच और माधबीपुरी बुच ने डिनाई किया है किसी प्रकार की ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है और ये व्हीकल जो है वो धवल बुच के एक दोस्त मैनेज कर रहे थे और उसका रिडेम्पशन भी उन्होंने कर दिया है और खास कोई रिटर्न्स वहां से देखने को नहीं मिले हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पूरे के पूरे मामले का ये था कि जो बायसनेस है उसके वजह से जो सेबी जांच कर रही है वो ठीक नहीं, हिंडनबर्ग का कहना ये है। लेकिन जो सेबी की तरफ से डिनायल आ रहा है वो काफी स्ट्रांग आ रहा है। सेबी की तरफ से ये कहने में आ रहा है कि सारे के सारे चेयरपर्सन के होल्डिंग जो है डिस्क्लोज किए गए हैं और अदानी के खिलाफ जो जांच है वो उसमें कोई भी प्रकार की ढिलाई का आरोप जो है वो बेबुनियाद है। इनफैक्ट सेबी का ये भी कहना है कि जो सेबी की जांच है अदानी ग्रुप के खिलाफ वो काफी गहराई से हुई है और सुप्रीम कोर्ट में सारा का सारा मामला जो है ट्रांसपेरेंटली फाइल किया गया है। इसके अलावा नियमों के तहत हिंडनबर्ग को कारण बताओ नोटिस सेबी ने कुछ ही हफ्तों पहले दिखाया था, क्योंकि शॉर्ट सेलिंग के जो नियम है उन, उन, उल्लंघन जो है सेबी ने पाया था और उसके आ, सामने जो है हिंडनबर्ग ने सारे बेबुनियाद आरोप और कैरेक्टर असैसिनेशन करने की कोशिश की है, ऐसा सेबी चेयरपर्सन madhabi puri buch का कहना है। और जो रीट्स हैं यहाँ भी जो नियम बदले गए हैं सेबी की तरफ से वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करने के तहत बदले गए हैं, ना ही इसी प्रकार का कोई बायसनेस ब्लैकस्टोन ग्रुप जहाँ धवल बुच, madhabi puri buch के हस्बैंड एम्प्लॉयड थे, उसको लेके कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट था। तो सेबी के बोर्ड ने सारा विचार विमर्श करने के बाद ही रीट के नियमों में बदलाव किया था। तो जो सारा का सारा मामला है वो एक तरीके से जो हवा बनाई है हिंडनबर्ग ने, उस, उस, उस हवा के गुब्बारे को सेबी ने फोड़ने का काम किया है। तो कोई भी प्रकार का पैनिक, जैसे आप कह रहे थे आशीष ओपनिंग कमेंट्स में कि बहुत सारे कॉन्ग्लोमरेट्स का नाम वीकेंड पे आया था कि भाई इसके खिलाफ रिपोर्ट आ सकती है, उसके खिलाफ रिपोर्ट आ सकती है, लेकिन आप अगर इवेल्युएट करें पूरी रिपोर्ट, उसके ऊपर आईएफएल का भी एक क्लैरिफिकेशन आया कि किसी भी प्रकार का कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, किसी भी प्रकार की जो केवाईसी नॉर्म्स का उल्लंघन नहीं है। तो सारे की सारी पार्टी जिनका इन्वॉल्वमेंट था उनका क्लैरिफिकेशन आया, अदानी ग्रुप का भी आया, तो कोई प्रकार की सीरियस एलिगेशन नहीं दिखाई पड़ रही अभी तो हिंडनबर्ग रिपोर्ट में।
हम्म हम्म चार एलिगेशंस थे कि वो और उनके हस्बैंड बर्मुडा और मॉरिशस फंड्स जो विनोद अदानी साहब ने भी इस्तेमाल करे थे उसमें इन्वेस्टेड है, पर उसका रिबटल आ गया। अच्छा, मामले चार थे, एक तो ये था फंड्स को लेकर, एक ब्लैकस्टोन के साथ रीट्स वाला कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट वाला, और दो मामले थे कंसल्टिंग कंपनीज के भारत और सिंगापुर की। मामले ठीक थे, उसमें विसल ब्लोअर ने किसी ने डॉक्यूमेंट सब रिलीज कर रखे थे, सारा वो अपडेट था। पर जब कल माधवी मैम और उनके हस्बैंड का रिबटल आया पंद्रह पॉइंटर, वो पढ़ के बड़ा कंफर्टिंग लगा था पहले, क्योंकि रिबटल अच्छा था। क्यों उस फंड में इन्वेस्ट करा था? क्योंकि मेरे हस्बैंड के साथ बैचमेट थे आईआईटी दिल्ली के वो, और उन्होंने फंड स्टार्ट करा था। जब तक वो फंड में थे तब तक हम इन्वेस्टेड थे उस फंड में, और जब बाहर हो गए आईएफएल वेल्थ ने, यानी कि अब तो वो हो गया 361 वैम, उसने कहा उस फंड ने आज तक किसी अदानी एंटिटी में पैसा लगाया ही नहीं है, किसी अदानी एंटिटी में पैसा एक्सपोजर लिया ही नहीं था, तो सारा मामला ही खारिज हो जाता है।
361
जब तक रीट्स की बात है, इन्होंने कहा था हमने वैसे ही रिक्यूजल ले रखा था क्योंकि हस्बैंड ब्लैकस्टोन में काम करते थे और ब्लैकस्टोन में रियल्टी डिवीजन से कोई लेना देना नहीं था, वो सप्लाई चेन मैनेजमेंट के एक्सपर्ट हैं और उसी साइड ऑफ ब्लैकस्टोन काम कर रहे थे, ठीक है। और जहां तक कंसल्टिंग कंपनीज की बात है, उन्होंने रिप्लाई करा है कि डॉर्मेंट हो गई थी जब मैं सेबी में आई थी और ड्यू डिस्क्लोजर्स का पार्ट है, ये सेबी भी एक्सेप्ट करता है, वो कह ही रहा है, it has tried to side with the chairperson, ये कहते हुए कि हाँ डिस्क्लोजर्स हमारे पास सारे थे। पर अच्छा है ऑप्टिकली डैमेजिंग, कितना सब्सटेंस है उस पर सब सवालिया निशान उठा रहे हैं इस रिपोर्ट में। एलिगेशन से ध्यान रखें, आरोप लगे हैं, प्रूफ तो कुछ हुआ नहीं है, और लेकिन हाँ ये है कि थोड़ा सा टेक्सचर डैमेज करने वाला है। फिर वो राहुल गांधी साहब का वो वीडियो रिलीज होना, वो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की अपोजिशन की डिमांड करना, ये सब चीज़ें अब रायता फैल रहा है, वो रायता फैलता रहेगा, ये इशू है।
अपोजिशन का रहता फैल रहा है।
कितना डैमेज होगा मार्केट के लिए, गिफ्ट निफ्टी कह रहा है भाई साहब ऐसा कुछ ज्यादा दिक्कत होगी नहीं, होनी भी नहीं चाहिए।
हम्म।
लेकिन ठीक है, इस मामले को झेलना है और अभी ये खिंचेगा। खैर, ये हो गया हिंडनबर्ग वाला मामला। अब आइए जरा ग्लोब की तरफ, वो भी उतना ही इक्वली इंपॉर्टेंट। पिछले हफ्ते की सरदर्द मैंने आपको अपडेट कर दिया था। गिफ्ट निफ्टी दिखा रहा है हम फ्लैट खुलेंगे, प्लीज एशियन पीयर्स दिखाइएगा। हम फ्लैट खुलेंगे जब एशिया बेहतर कर रहा है सारा का सारा। ये देखिए आपकी स्क्रीन पे, ये मेरे सामने वाला टीवी स्क्रीन प्लीज खोलिएगा। एशिया बेहतर कर रहा है सारा का सारा। हमारा ओवर द वीकेंड हैंडओवर जो यूएस से आया था मजबूत था, आ, एक तिहाई से आधे परसेंट के बीच तीनों यूएस के बेंचमार्क्स मजबूत थे। तो कुछ तो खामियाजा हम भुगत रहे हैं इस सब का, क्योंकि हम ही इकलौते शायद जो मार्केट दिखा रहा हूं मैं लाल में है। ऐसे में ग्लोब का दरअसल मूड कैसा था, हैंडओवर कैसा था, कुछ ग्लोब को ब्लेम करें या सब हमारे ही सरदर्द है अभी?
नहीं, ग्लोब को मत ब्लेम करिए क्योंकि फ्राइडे को ग्लोब में कुछ खास हुआ नहीं।
हाँ।
फ्राइडे सेशन बहुत म्यूटेड था, थोड़ा थोड़ा पॉजिटिव बंद हुए हैं। आ, क्योंकि कोई ट्रिगर नहीं था आइदर साइड का कि उसको ऊपर नीचे ले जाए। तो फ्राइडे सेशन अगर आप देखेंगे एक दिन का तो नॉर्मल सेशन था, लेकिन पूरे हफ्ते में आप देखेंगे तो लॉस था ग्लोबल मार्केट में, क्योंकि इस हफ्ते यानी आज से जो हफ्ता शुरू हो रहा है इसमें कई सारे नंबर आने, C P I, W P I, सब बहुत सारे नंबर्स आने हैं। और इस नंबर्स को मार्केट इसलिए देखना चाहता है क्योंकि अगले महीने की शुरुआत में ही पॉलिसी है, तो ये नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। तो वही बात है कि रेट कट वाली होगी कि नहीं होगी, इसी पर अब लोग बेट करें। नेक्स्ट बिग ट्रिगर वही है। तो अब इसमें फेड में भी डिवाइडेड है। कुछ कल दो लोगों ने कहा कि मैं कंफर्ट नहीं हूँ रेट कट में, और सेबी, सेबी कह रहा हूँ, फेड चेयर, दिमाग में वही चल रहा है।
हाँ, वो क्या करें अभी सब कुछ दिमाग में वही चल रहा है। हाँ।
फेड चेयर जो है हाँ। वो हिंट कर चुके हैं। तो मार्केट बहुत सबड्यूड था, सोमवार था, लेकिन नेक्स्ट बिग ट्रिगर आपको सत्रह अठारह सितंबर के आसपास मिलेगा। उससे पहले ये जो C P I, W P I के नंबर्स आएंगे, इसमें थोड़ा बहुत रिएक्शन हो सकता है। अगर ये नंबर बहुत ख़राब नहीं हुए, कि मतलब बहुत ख़राब मतलब बहुत बढ़ नहीं गया इन्फ्लेशन वगैरह, तो फिर आप उम्मीद करिए वैसा ही होगा। येन कैरी ट्रेड वाली बात जो थी उसमें भी डिवाइडेड है लोगों का। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि लगभग ख़त्म हो चुका है येन कैरी ट्रेड, और कुछ लोग कह रहे हैं कि अभी किसी को अंदाज़ा नहीं दुनिया भर में कहाँ कहाँ वो ट्रेड हो रखे हैं। जेपी मॉर्गन का अपना एस्टिमेट हो सकता है। और रेट बढ़ने की जो शुरुआत हुई है वो बंद नहीं होने वाली है। जो लोग कह रहे हैं खत्म हो गया कुछ नहीं होगा, हाँ, वो इकोनॉमिक ट्रेंड ऐसे ही चलता है।
जापान वाला
तो कुछ लोग ये कह रहे हैं कि डॉलर येन का संबंध सौ तक जा सकता है आने वाले समय में, आजकल में नहीं, साल छः महीने में। तो आप उसके लिए मेंटली प्रिपेयर रहिए।
बेसिकली येन इतना मजबूत होता हुआ नजर आएगा आपको डॉलर के साथ, और फिर कैरी ट्रेड के लिए सरदर्द बढ़ता चला जाएगा।
यस, येन मजबूत होगा ही होगा।
हाँ, वो सही कह रहा हो आप, से भी दिमाग से नहीं निकल रहा। ये मैडम और उनके हस्बैंड का जो रिबटल के बाद हिंडनबर्ग ने भी रात सात घंटे आठ घंटे रात में उस पर फिर रिस्पॉन्स डाल दिया।
फिर से दी।
ये कहते हुए वो एक्सेप्ट कर रही हैं कि ऑब्सक्योर बर्मुडा और मॉरिशस फंड स्ट्रक्चर में इन्वेस्टेड थी। वो एक कंसल्टिंग को लेकर किन क्लाइंट्स के साथ एंगेज, क्योंकि ओपेक स्ट्रक्चर था, पता नहीं चल रहा था, तो किन के साथ एंगेजमेंट थी, क्यों थी, वो आप खुलासा करिए अब आप। तो वो एक्सेप्ट कर रही हैं, इसका मतलब है अपने रिप्लाई में, तो हिंडनबर्ग ने फिर मैसेज डाल दिया। राहुल गांधी कह रहे हैं कि अंपायर कॉम्प्रोमाइज्ड है, तो मतलब इसलिए मैं कह रहा हूं अब ये सब सरदर्द बना रहेगा।
हाँ।
खैर ये अंडर परफॉर्मेंस का रीजन होगा, इस पर और डिटेल में चर्चा करेंगे। आज रिक्वेस्ट करी थी सुबह सुबह साढ़े आठ बजे देश की एक जानी मानी वॉइस मधु केला साहब जुड़ेंगे। मधु कैसे देख रहे हैं डेवलपमेंट्स को, हम रिटेल को वाकई कितनी चिंता करनी चाहिए, करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, वो सब समझ लेंगे केला साहब से। लेकिन आप पहले वीरू के पास चला जाए आ, ये समझने के लिए कि रणनीति कैसी बननी है। वीरू, सब्सटैंशियल गैप अप की बात हुई थी, वो दिख रहा था स्क्रीन्स पे, और लेकिन ये चर्चा हुई थी कि 421 ऑन द हायर साइड निकल पाना मुश्किल होगा। और फ्राइडे के हाइज देखिए 419, 420 के, वही जोन्स, वही थ्रेशोल्ड, बाउंड्री पार करने में दिक्कतें हुई पूरे दिन भर। Veeru good morning. Nifty Nifty bank का आज फ्रेश अप्रोच क्या रखें, थोड़ी सी बदलती परिस्थितियां हैं, थोड़ा सा हम ग्लोब को अंडर परफॉर्म कर रहे हैं किन्हीं वजहों से।
बिल्कुल। गुड मॉर्निंग आशीष। देखिए, मैं सिर्फ स्टैट्स पे कमेंट करूंगा और स्टैट्स क्या कहते हैं, कहां तक का जोन बाय करने लायक होगा, किसके बाद, किस एजेस के बाद आपको बाय नहीं करना है। शुक्रवार को मेरा क्लियर मैसेज था कि टिल द टाइम आप फॉलिंग ट्वेंटी डे को पार नहीं कर रहे, बाय मत कीजिएगा। उसके बाद माइट भी आपको एक शॉर्ट ट्रेड मिलेगा 150 पॉइंट का, या फिर आप एक रेंज बाउंड डे स्पेंड करेंगे बिटवीन 218 एंड 421। हम कैरी भी करके नहीं गए थे लॉन्ग, छोड़िए मत कैरी करिए। शुक्रवार की क्लोजिंग कमेंट्री यही थी। स्टैट्स में एक अच्छी बात थी कि closer to I think 20 day exponential moving average जब आपने हिट किया तो जो इंस्टीट्यूशनल बिहेवियर था और जो लिक्विडिटी पैटर्न था वो ठीक ठाक था। एफ आई एस ने लगभग पाँच दिनों के अंतराल के बाद 406 करोड़ रुपए की बाइंग की थी। डी आई एस का बाइंग सपोर्ट स्ट्रॉन्ग था, उनतालीस सौ अस्सी करोड़ रुपए की बाइंग थी यहाँ पे। एफ आई एस ने इंडेक्स से बाय किया था इकतीस सौ कॉन्ट्रैक्ट और बयालीस सौ कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट कवर किए थे, चार सौ साठ करोड़ रुपए की बाइंग थी। और स्टॉक फ्यूचर्स में भी करीब करीब छत्तीस सौ पैंसठ करोड़ रुपए की बाइंग, पच्चीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग और शॉर्ट कवर किए गए थे उन्नीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट। कंफर्टेबल था बाजार, बट स्टिल रेंज बाउंड था बिलो ट्वेंटी डे एक्सपोनेंशियल एवरेज। आशीष, हमने पिछले दो हफ्तों में दो चीज़ें क्रिएट करी हैं। एक तो हमने चौबीस हज़ार पे चौबीस एक सौ पे बेस क्रिएट किया है, हमने 50 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट दी है तो दो चीज़ें हो गई, एक चौबीस हज़ार का बेस और एक चौबीस हज़ार के बाद जो हमने ट्वेंटी डे तक का सफ़र तय किया उसके बीच में दो पुट राइटर्स का कन्विक्शन, और वो है चौबीस तीन सौ और दो सौ। जो बात मैं कहना चाह रहा हूँ आपकी स्क्रीन पे आएगी। एज ऑफ नाउ तीन बड़े कॉल राइटर्स हैं, चौबीस चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, ये तीन बड़े कॉल राइटर्स हैं और पुट राइटर्स प्लेस्ड हैं जिस ट्रेजेक्ट्री में वो है चौबीस तीन सौ दो सौ, जिससे एज ए डे ट्रेडर मेरा सरोकार है। और positionally it's I think 24 जो कि सब्सटेंशियली स्ट्रॉन्ग ओआई होल्ड करती है, इकतालीस लाख का आउटस्टैंडिंग ओआई ये पुट, और उसके बाद उससे पहले चौबीस तीन सौ, चौबीस दो सौ। अब मैं चौबीस तीन सौ दो सौ के पुट राइटर्स का जिक्र इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि बिटवीन आई थिंक सीएमपी यानी जो अभी प्राइस स्क्रीन पे है और चौबीस हज़ार के बीच में कोई एवरेज नहीं है। यहाँ पे आपको पुट राइटर्स के कन्विक्शन पे काम करना पड़ेगा। और प्लीज़ जरा एक बार पिरामिड्स दिखाइए। आई थिंक पिरामिड्स में एक चीज़ तो क्लियरली विजिबल है कि एज ऑफ now in circumstances में चौबीस दो सौ, सॉरी, चौबीस चार सौ, ट्वेंटी रेमा, उस पर कॉल राइटर्स ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रिप ली हुई है। ये देखिए आउटस्टैंडिंग OI at twenty four four hundred, huge, चौबीस चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, इसके उलट चौबीस दो सौ, तीन सौ का पुट राइटर। सो देखिए अब ओपनिंग होगी, ओपनिंग के बाद प्राइस को हमें मॉनिटर करना है। बेस लेके आइए स्क्रीन पे, थोड़ा बेस डिफाइन करते हैं। देखिए एज ए डे ट्रेडर मैं मानता हूं कि ये बाजार किसी भी पेन को मतलब एब्जॉर्ब कर लेगा बिटवीन 24282 और 228, जब तक ये स्क्रीन पे है, इवन 24189, ये बाय ऑन डिप का बाजार होगा as a day trader index. No shorting thought till we violate 24119 और 24045। क्यों? यहाँ पे पुट राइटर्स है, यहाँ पे आपका 50 डे में है और यहाँ पे मंथली पुट राइटर्स भी विजिबल है। तो मैं तो अभी as of now day trader को वकालत करूंगा कि अपने ट्रेड को बेसमेंट के आसपास कलेक्ट करें, नॉट एग्जैक्टली बिलो दैट. जो भी ट्रेड इस ट्रेजेक्टरी में पिक करें, अभी भी उनका जो फर्स्ट थ्रेशोल्ड पॉइंट होगा वो वही पॉइंट होगा, फॉलिंग 10, फॉलिंग 20, क्या है वो लेके आइएगा रेजिस्टेंस 1। किसी भी ट्रेड को एज ऑफ नाउ यहाँ पे निपटा लीजिए पहले रेजिस्टेंस के आसपास। पहला थ्रेशोल्ड मार्केट का यही है तीन सौ पचानवे चार सौ दस। अगर निफ्टी इसको क्रॉस करता है then we will get a swing towards 477 और 510। 510 के बाद ये लेवल्स स्क्रीन पे हैं, बट एज ऑफ नाउ इस कमेंट्री को 510 तक रेस्ट्रिक्ट रखेंगे। निफ्टी बैंक शुक्रवार को भी फर्स्ट आर एस टेन निमा से कोलैप्स हो गया, बैकफुट पे आ गया। अप्रोच क्या रहेगी याद रखिएगा, यहाँ पे किसी भी स्टॉक फ्यूचर में अभी दमखम नहीं है, lack of I think aggression in stock futures. पचास पाँच सौ पे कॉल राइटर है, पचास आठ सौ पे कॉल राइटर है, इक्यावन हज़ार पे कॉल राइटर है, और ये पूरा 500 पॉइंट का zone dominated by falling averages भी है, मतलब फॉलिंग 10, फॉलिंग 20, फॉलिंग 50।
और बेस कहाँ पर है? पचास हज़ार पे परसिस्ट करता है। तो मेरी वकालत ट्रेड सेटअप कैसा है, आइए देखते हैं। बेस वन, मैं अभी भी ये आई थिंक मानता हूं कि base one Nifty bank defend कर लेगा किसी भी पेन में। That means 5310 and 171 ये बाय ट्रेजेक्टरी होगी। No shorting thoughts still be violate अब नाउ 852। 852 क्या है? 100 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और पचास हज़ार पे पुट राइटर्स प्लेस्ड है। जो भी ट्रेड्स कलेक्ट करें बेस वन के आसपास एज ऑफ नाउ आशीष वो एग्जिट जोन परसिस्ट करता है। आर एस वन क्या है ये? पचास, छः सौ सतासी, सात सौ बाईस, टेन निमा और करीब करीब एट सेवेंटी नाइन पे आपका फिफ्टी निमा प्लेस्ड है। इस जोन में इन ट्रेड को निपटा लीजिए। अच्छा एग्रेशन निफ्टी बैंक में डिसाइसिव बाय तब आएगा जब हमें क्लोज 879 51010 के ऊपर मिल जाएगा। आशीष।
बहुत बढ़िया, ये है निफ्टी निफ्टी बैंक का अप्रोच। माधवी मैम के हस्बैंड का नाम क्या है?
धवल बुच।
इस रिपोर्ट से, इस खुलासे से एक ये तो पता चल गया मुझे भी। <laughs> ठीक है। अच्छा, आज के सारे इंपॉर्टेंट स्टॉक्स की न्यूज जान ली जाए। कौन कौन से इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो आप फ्रंट सुबह सुबह जानने की जरूरत। हर्षदा, क्या रडार पे? Good morning.
गुड मॉर्निंग आशीष। तो कई सारे वायदे बाजार के स्टॉक्स जिस पर नंबर रिएक्शन आता हुआ दिखाई देगा और साथ ही जो कैबिनेट की बैठक हुई थी पिछले फ्राइडे, उसमें आठ नई लाइन प्रोजेक्ट्स जो Indian Railways with a total investment of चौबीस हज़ार छः सौ करोड़, साढ़े छः सौ करोड़ वो अप्रूवल हो गया। तो रेलवे कंपनियां रेडार पर रहेंगी, इरकॉन से लेकर आरवीएनएल सभी वो पूरा पैक रेडार पर रखा जाएगा। आ, दूसरी तरफ अब नंबर्स पर आते हैं तो वायदे बाजार में सबसे पहले सीमेंस कंसिडरिंग एबी का एबीबी का परफॉर्मेंस बहुत स्ट्रॉन्ग था, कमिंस इंडिया का परफॉर्मेंस स्ट्रॉन्ग था। उस लिहाज से अगर आप सीमेंस देखेंगे तो प्रॉफिटेबिलिटी में करीब 27% का इजाफा ज़रूर देखने को मिला है, लेकिन उम्मीद पर खरा नहीं उतरा है। 646 करोड़ का अनुमान था, 578 करोड़ का फिगर आया। रेवेन्यू में करीब 7% का इजाफा है, ये भी मिस है 5203 करोड़ पर। एबिटा 22% बढ़ा ज़रूर है, छह सौ इक्यानवे करोड़ का आंकड़ा 811 करोड़ का अनुमान था, तो उम्मीद पर खरा नहीं उतरा है परफॉर्मेंस कंपनी का। मार्जिन 13.3% के आसपास आते हुए दिखाई दिए हैं। नए ऑर्डर्स में 18% की ग्रोथ है, लेकिन एनर्जी सेगमेंट में करीब 2% का डिक्लाइन इस क्वार्टर में देखने को मिला है। जुबिलेंट फूड के नंबर्स पर अगर आप ध्यान दें तो ये आप कह सकते हैं अनुमान के आसपास ही नंबर आ रहा है। इकतीस परसेंट प्रॉफिट घटा जरूर है, इक्यावन करोड़ पर आया, अनुमान 55 करोड़ के आसपास का था। रेवेन्यू 10% बढ़कर 1440 करोड़ पर आ रहा है, 1425 करोड़ का अनुमान था। एबिटा फ्लैट है 278 करोड़ के आसपास और 19.3% के आसपास के मार्जिन से 19.6% का अनुमान था। लाइक फॉर लाइक ग्रोथ करीब 3%।
इंडिया बिजनेस में और डिलीवरी में जो लाइक फॉर लाइक ग्रोथ है वो करीब 12 परसेंट आती हुई दिखाई जरूर दे रही है। कंपनी ने कहा है वो अपने डोमिनोज का फुटप्रिंट डबल करेंगे अगले चार सालों में। औरबिंदो फार्मा भी रेडार पर रखेंगे, इकसठ परसेंट का इजाफा प्रॉफिट में, 918 करोड़ पर फिगर है। रेवेन्यू 10 परसेंट से ज्यादा बढ़कर आया है। इबिटा में इकतालीस परसेंट तक की ग्रोथ है और मार्जिन भी एक्सपैंड हुए। इनफैक्ट मार्जिन 17 परसेंट से बढ़कर 21.4 परसेंट के आसपास आए हैं, वो एक बड़ा पॉजिटिव है। मेट्रोपोलिस में हमने देखा है उम्मीद से बेहतर प्रदर्शन, जहां पर प्रॉफिटेबिलिटी में 6 परसेंट की ग्रोथ है, रेवेन्यू 13 परसेंट बढ़ा, 26 परसेंट का इजाफा दरअसल कंपनी के बिट्टा में आया है। ये सारे आंकड़े दरअसल इन लाइन विद एक्सपेक्टेशंस है और मार्जिन्स आए हैं 25 परसेंट, जो एक बीट है। बालकृष्ण इंडस्ट्रीज में भी अगर आप गौर करें 47 परसेंट प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ, रेवेन्यू अच्छा बढ़ा है 25 परसेंट, तीस परसेंट से ज़्यादा की एबिटा ग्रोथ है, मार्जिन्स बढ़े हैं करीब एक बेसिस पॉइंट के आसपास। Aarti industry strong quarter, Sun TV हालांकि ये निराश करता हुआ दिखाई दे रहा है और ऑफ कोर्स एक लंबी लिस्ट है, लेकिन अच्छे कैश मार्केट के नंबर्स में एक तो होनासा कंज्यूमर यानी कि मामा अर्थ रेडार पर रखेंगे आशीष। सेलो वर्ल्ड का परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, एडवांस्ड एंजाइम्स, पीएनसी इंफ्रा, ये कुछ स्टॉक्स है जो कैश मार्केट में बहुत ही स्टेला नंबर्स दे पाए हैं।
रखिए ये तमाम स्टॉक्स अपने रडार पे और डिटेल में बातचीत करेंगे आठ चालीस के आसपास इन स्टॉक्स इन न्यूज पे। वैसे वो टाटा कर्व जो ईवी आई है गजब है। मैं उसके पोर्टफोलियो, उसके स्टेबल की सबसे महंगी गाड़ी ज़रूर होगी ईवी साइड में, पर उसके मैं कुछ वीडियोस देख रहा था इन्फ्लुएंसर्स वगैरह के, बहुत ही क्लास बनाई है, फीचर वीचर से लेस है। खैर उसके लिए ब्रोकरेजेस का शायद थम्स अप भी आया था टाटा मोटर्स पे। ब्रेक ले रहा हूं, ब्रेक के बाद जब लौट के आऊंगा तो आज का इवेंट्स कैलेंडर और साथ साथ कमोडिटी स्ट्रैटेजी। ब्रेक के बाद आप सबका स्वागत है। अच्छा, आज का इवेंट्स कैलेंडर मंडे है, बैंकेक्स और निफ्टी मिड कैप सेलेक्ट की एक्सपायरी का दिन। आज शाम साढ़े पांच बजे हमारे जुलाई का इन्फ्लेशन और जून का आईपी आंकड़ा आएगा। जापान के बाजार आज माउंटेन डे के चलते और थाईलैंड के बाजार क्वीन मदर्स की मदर्स बर्थडे के चलते छुट्टी मना रहे हैं। दो मार्केट्स बंद हैं एशिया में। रिजल्ट्स में निफ्टी वाला कोई नहीं है, वायदा वालों में कुछ इंपॉर्टेंट नाम है वो मेंशन कर देता हूं। बलरामपुर चीनी, वोडाफोन आइडिया, हिंदुस्तान कॉपर, नालको और एनएमडीसी। कैश के बतेरो नंबर्स हैं, उस पर नहीं जाता। आ, कुछ इंपॉर्टेंट एक्स डिविडेंड्स में आईसीआईसीआई बैंक रैप रखिएगा, दस रुपए का आज एडजस्टमेंट प्ले आउट होगा। कल ओलंपिक की क्लोजिंग सेरेमनी हो गई, हम फाइनली छह मेडल लेकर आए, एक सिल्वर और पांच ब्रॉन्ज।
अच्छा थोड़ा और करना पड़ेगा अपने को। खैर एच डी एफ सी सिक्योरिटीज के अनुज गुप्ता साहब ने मदद करी आज कमोडिटीज में। नेचुरल गैस अगस्त वायदा खरीदिए 173 का स्टॉप लगाइए और जिंक अगस्त वायदा खरीदिए 252 का स्टॉप लॉस लगा लीजिए। बाकी लेवल स्क्रीन पर हैं, छोड़े जा रहा हूं गिफ्ट निफ्टी के थोड़े से ठंडे 40-50 पॉइंट दबाव के साथ खुलने के इंडिकेशंस के साथ। मॉर्निंग कॉल में इतना ही, ब्रेक के उस पार सीधा साधा नमस्कार।